ओम शांति। बेहद का सुखदाई बाप कल्याणकारी संगम युग पर आकर हम बच्चों को पद्मों की कमाई जमा करने की विधि बताते हैं और सतोप्रधान कैसे बनना है उसकी युक्ति भी समझाते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 26 मार्च 2024 के मधुर महावाक्यों को। सतोप्रधान बनने का मुख्य पुरुषार्थ क्या है? रूहानी प्रेम रखो, आत्मा भाई भाई समझो, किसी की खामी नहीं निकालो। बाप से पद्मों का वर्षा लेने का आधार क्या है? याद की यात्रा पर रहो, बाप के लव में चटके रहो, अपनी सूक्ष्म चेकिंग करते रहो, सदा सतोप्रधान बनने का लक्ष्य रखो, एक बाप के सिवाय और सब बातें भूलते जाओ, एक दो की खामियां निकालने में टाइम वेस्ट मत करो। हमारी एम ऑब्जेक्ट क्या है? सतोप्रधान बनना। देह अभिमान में आने का क्या परिणाम होता? एक दो से प्यार नहीं रहता, एक दो की खामियां निकालते रहते। हमें अपनी कौन सी जांच करनी है? हम अशांत क्यों बने? हमारा बाप से कितना लव है? मीठे मीठे रूहानी बाप को प्यार से याद करते हैं? कितना खुद समझते हैं और औरों को समझाते हैं? सतयुग के विषय में बाबा ने आज क्या बताया? सतयुग में देवता कैसे थे? मीठे, अडोल, सुखदाई, सतोप्रधान, पूज्य देवी देवता, भाई भाई का प्रेम। सतयुग में क्या नहीं होता? मतभेद, भक्ति मार्ग, निंदा करना, काम कटारी, और कोई धर्म, लड़ाई झगड़ा। सबको कौन सी मूल बात समझानी है? दुनिया तमो प्रधान है। जब सतो प्रधान थे तो देवी देवता थे, अब चौरासी जन्म भोग तमो प्रधान बने हैं, अब फिर सतो प्रधान बनना है। सतो प्रधान भी भारतवासी ही बने हैं और तमो प्रधान भी वही बनेंगे। देवी देवता बनने के लिए क्या करना है? सतो प्रधान बनो, श्रीमत पर चलो, पढ़ाई ज़रूर पढ़ो, मामेकम याद करो, झरमुई झगमुई नहीं करो। हमारा क्या क्या सहज है? ज्ञान, योग, वर्षा। सेकंड में विदेही बनने का अभ्यास क्या करना है? मन बुद्धि को कंट्रोल करो। क्या करना है और क्या नहीं? जो करना है, सुखदाई बनना, कमियों को निकालना, अव्यभिचारी याद में रहना, आपस में बहुत प्यार से रहना, एक बाप से गुण ग्रहण करना, सतोप्रधान बनने का फुरना रखना। क्या नहीं करना है? मतभेद में नहीं आना, मियाँ मिट्ठू नहीं बनना, किसी की ग्लानि नहीं करना।
ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। संगम पर हमें किसी बात की कोई फिक्र नहीं, केवल एक फुरना है और वो है सतो प्रधान बनने का। ऐसा बनने के लिए हमें सबसे मीठा व्यवहार करना है, सबको सुख देना है और अपने अंदर की सभी कमी कमज़ोरियों को निकालकर एक बाप की याद में रहना। ओम शांति।